नमस्कार मित्रगण, आज हम आप सबके लिए लेके आए हैं जून 2013 में हुए यूजीसी नेट जेआरएफ के तृतीय प्रश्न पत्र को। इसमें कुल पचहत्तर प्रश्न हैं। सभी प्रश्नों को हम क्रमशः समाहित करेंगे, सभी प्रश्नों का समाधान देखेंगे। तो इसमें सबसे पहला प्रश्न है, सृष्ट्युत्पत्ति विषयकम विवेचनम कुत्र वर्तते, यानी सृष्टि की उत्पत्ति विषयक विवेचन कहाँ पर प्राप्त होता है? अग्नि सूक्त में नहीं है, इंद्र सूक्त में भी नहीं, पृथ्वी सूक्त में भी नहीं है। पृथ्वी सूक्त में पृथ्वी की स्तुति की गई है, अग्नि सूक्त में अग्नि देवता की महत्ता बताई गई है, इंद्र सूक्त में भी इंद्र कैसे हैं वो बताया गया है। यानी तीनों में इन तीनों देवताओं की स्तुति की गई है, लेकिन पुरुष सूक्त में सृष्टि की उत्पत्ति बताई गई। पुरुष सूक्त हुआ, हिरण्यगर्भ सूक्त हुआ, नासदीय सूक्त हुआ, ऐसे कुछ सूक्त हैं जो सृष्टि की उत्पत्ति का विषय विवेचन करते हैं। ये समझिए कि इसमें क्या बताते हैं, किससे क्या उत्पन्न हुआ, किससे क्या उत्पन्न हुआ, ऐसा इत्यादि बताया गया है। फिर इसके बाद दूसरा प्रश्न है, ते हनाकं महिमान सचन्त पूर्वा साध्या सन्ति देवा, इस मंत्र के ऋषि कौन है? तो यह भी पुरुष सूक्त का ही मंत्र है और इसके ऋषि हैं नारायण। पुरुष संपूर्ण पुरुष सूक्त के ऋषि नारायण है। मधुच्छंदा अग्नि सूक्त के हैं। अजीगर्त किसी कहीं ऋषि नहीं है, ये सुनाश्रेप के पिता थे। कण्व ऋग्वेद के आठवें मंडल के ऋषि हैं। फिर इसके बाद तीसरा प्रश्न है, वाक सूक्तस्य का देवता। ऋग्वेद में जो दस पॉइंट एक सौ पच्चीस नंबर सूक्त है वाक सूक्त, उसके देवता कौन है? बहुत ही सरल इसका उत्तर है, वाक परमात्मा या वागम वाग्रम्भिणी। परमात्मा वाग्रम्भिणी यही दो देवता है, लेकिन वागाम्भिणी जो है वही वाक है। आत्मा वेणु और भार्गव ये सब कोई नहीं है। फिर इसके बाद यज्ञस्य देवम ऋत्विजम, इसमें देवम पद में कौन सा स्वर लगा? देवम में वह ऊपर स्वर लगा है कि वह कोई स्वर ही नहीं है, ऐसा मतलब उदात्त अनुदात्त स्वरित इत्यादि कैसे पता चले हमें? तो इसका सही ऐसा है कि देवम ये कोई स्वर, इसमें देखिए ये जो पुस्तक है कोई स्वर व्यवस्था नहीं दिखाई गई है। इसमें क्या होता है कि पहले के समय में स्वर दिख जाता था, लेकिन अब स्वर दिखाने में थोड़ी कठिनाई होती है। ये ऐसा होता है, फिर नीचे अनुदात्त होता है, ऊपर उदात्त होता है इत्यादि दिखाया गया है। तो यज्ञ से देवम ऋत्विजम में देवम में कौन सा स्वर है वह आप ऋग्वेद के पहले मंडल के पहले सूक्त में भी देख सकते हैं स्वर। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि नीचे ये देवम ऋत्विजम ये जो वह है ये अनुदात्त होना चाहिए। इसके बाद वह के नीचे चिन्ह होना चाहिए। इसके बाद यह है पांचवा प्रश्न, अहमस्मि सहमान उत्तरो नाम भूम्याम यह मंत्रांश कहाँ है? यह मंत्रांश पृथ्वी सूक्त में।
यह मंत्रांश पृथ्वी सूक्त में मिलता है। पृथ्वी कहती है कि मैं ही हूँ भूमि में जो सहमान है। फिर इसके बाद शुनःशेप आख्यान में किसका उल्लेख नहीं? वरुण का तो है ही, वशिष्ठ का, वरुण का है, हाँ जी, गर्त का तो है ही, है शुनःशेप का पिता था। और हाँ बादरायण का नहीं, वशिष्ठ का भी हो सकता है। बादरायण तो पौराणिक है और पुराणों के विभाजन करता, वेदों के भी विभाजन करता यही है, लेकिन इनका उल्लेख नहीं है। इसके बाद आध्यात्मिक व्याख्या पद्धति वेदे प्रयुक्त अग्नि शब्द से कहा अर्थ। आध्यात्मिक जो व्याख्या पद्धति है, उस व्याख्या पद्धति में वेद में जो प्रयुक्त अग्नि शब्द है, उस शब्द का क्या अर्थ होता है? परमात्मा ही होता है। अगर आध्यात्मिक व्याख्या करेंगे आत्मा, सब कुछ आत्मा ही होता है तो परमात्मा यह वेद में प्रयुक्त अग्नि शब्द का अर्थ होगा। इसके बाद अधुंकितानाम समीचीनम उत्तरम चिनुत। इसका सही उत्तर चुनना है अग्नि सूर्य आपो विश्वे देवाश्च तम सम ददुः। यह शतपथ ब्राह्मण में है कि कहाँ है? अग्नि सूर्य आपो विश्वे देवाश्च संददुः। यह अथर्ववेद का मंत्र है। अ में आएगा दो। फिर उसके बाद सो अंग वेद यदि वान वेद। सो अंग वेद, ये प्रश्न जो है ना, ये प्रश्न बहुत कठिन है क्योंकि चारों मंत्र हमको पता होने चाहिए कौन कौन से किस मंत्र के हैं, किस वेद के हैं। चार चार चीज दे दिया, ऋग्वेद, यजुर्वेद, ये दो वेद दे दिया और दो ब्राह्मण दे दिया। तो ब जो है सो अंग वेद यदि वान वेद, यह ऋग्वेद का मंत्र है। तो पहले में दो, दूसरे में चार, दो और चार इन दोनों में दिख रहे हैं, तीसरे से पता चलेगा। सा यन्ममत्वं कृत कृतानुकारानुवर्त्मासि, सा यन्ममत्वं कृतानुकारानुवर्त्मासि, यह है शतपथ ब्राह्मण का। इसलिए मुझे सब कुछ याद नहीं है, मैंने उत्तर देख लिया है पहले, इसलिए मैं बता रहा हूँ, पर मैंने अभ्यास भी किया है, इस प्रश्न को कई बार देखा है, इसलिए पता है। और इसका आएगा शतपथ ब्राह्मण। और फिर भीम एव सौ सौयवसी शासेन विशिशाशिशुः, यह है ऐतरेय ब्राह्मण का। तो तीन, दो, चार, एक, तीन, यह इसका सही उत्तर है। इसको आप मिला सकते हैं। उसके बाद तदंतरस्य सर्वस्य तदु सर्वस्यास्य बाह्यतः, यह मंत्रांश कहाँ पर प्राप्त होता है? तो इसका सही उत्तर है यह ईशावास्योपनिषद में पांचवा मंत्र है। तद तदेजति तन्नेजति तद्दूरे तद्वंतिके तदंतरस्य सर्वस्य तदु सर्वस्यास्य बाह्यतः। पांचवा मंत्र है ईशावास्योपनिषद का। यन्मनसा न मनुते येनाहुर्मनोमतं तदेव ब्रह्म तं विद्धि नेदं यदिदमुपासते। यह मंत्र कहाँ मिलता है? यह केनोपनिषद के दूसरे खंड में।
केनेशितम पतति प्रेषितम, नहीं, दूसरे खंड में नहीं, पहले ही खंड में। पहले ही खंड में कि ये केनोपनिषद में मंत्र है। इसके बाद ग्यारहवा प्रश्न है, अन्नाद् भवन्ति भूतानि, अन्नाद् भूतानि जातन, जातानि। अच्छा ये तैत्तिरीय उपनिषद का मंत्र है। अन्यान भूतानि जायन्ते जातान्यन्येन वर्धन्ते अद्यतेति च भूतानि तस्मादन्नं तदुच्यत इति। ऐसा पूरा मंत्र है। तो यह मंत्र कहाँ पर प्राप्त होता है? मैं अन्नाद भवन्ति भूतानि पर्जन्यादन्न उसमें भूल जा रहा था, बार बार जा रहा था गीता के श्लोक में। यह तैत्तिरीय उपनिषद में है। तैत्तिरीय उपनिषद आप देखेंगे उसमें यह भृगुवल्ली में यह होना चाहिए। उसके बाद अंगुष्ठमात्र पुरुषोन्तरात्मा सदा जनानां हृदय सन्निविष्टः। उपनिषदों के बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, यह भी उपनिषद का है, आगे आ रहा है उपनिषद का, ये सब बहुत सारे उपनिषद के प्रश्न आ रहे हैं, कभी कभी आता है, कभी कभी एक भी नहीं आता। तो अंगुष्ठमात्र पुरुषोन्तरात्मा सदा जनानां हृदय सन्निविष्टः, यह जो है यह कठोपनिषद का मंत्र है। वैसे कठ के साथ साथ यह मंत्रांश श्वेताश्वतर में भी मिलता है, लेकिन श्वेताश्वतर और संयोग व श्वेताश्वतर भी अब वर्तमान में अपने पाठ्यक्रम में आ गया है, उस समय नहीं था। तो श्वेताश्वतर पर यहाँ विकल्प में नहीं दिया, इसलिए ठीक है। इसके बाद नवा अरे जायई कामाय प्रिया जाया प्रिया भवति, आत्मनस्तु कामाय जाया प्रिया भवति, बहुत ही अद्भुत मंत्र है। यह किसकी उक्ति है? यह पहले ही तो जान जाइए कि बृहदारण्यक उपनिषद में है, चौथे अध्याय में, मैत्रेयी और याज्ञवल्क्य के संवाद में। याज्ञवल्क्य और मैत्रेयी के संवाद में है। याज्ञवल्क्य मैत्रेयी को उपदेश देते हुए ये कह रहे हैं, कोई कोई व्यक्ति अपन कोई किसी व्यक्ति को पत्नी चाहिए इसलिए उसको उसकी पत्नी प्रिय होती है, ऐसी बात नहीं है। उसको अपना आप, उसको अपनी आत्मा प्रिय है, अपना वो अपने आप को प्रेम करता है इसलिए उसको पत्नी चाहिए होती है। आत्मा, आत्मनस्तु कामाय जाया प्रिय होती। मतलब ये क्या समाज की वास्तविकता, ऐसे ही लगभग बीसों वाक्य वहाँ दिए गए हैं। नवा पुत्रस्य कामाय पुत्र प्रियो भवति, आत्मनस्तु कामाय पुत्र प्रियो भवति, ऐसे मतलब सब कुछ बताया है। सब कुछ अपने आप के लिए ही प्रिय होता है और किसी इसमें अपना ही स्वार्थ निहित होता है, कोई दूसरा स्वार्थ नहीं निहित होता। बहुत ही अद्भुत वाक्य है, बहुत ही अद्भुत उपदेश है ये याज्ञवल्क्य का। नवा अरे से शुरुआत होगा तो वो समझ लेना याज्ञवल्क्य ने मैत्रेयी को बोला है। ब्रह्मा बृहदारण्यक उपनिषद के चौथे अध्याय में यह मंत्र मिलेगा। वाचम धेनुमुपासीत, यह भी बृहदारण्यक उपनिषद का ही मंत्र है। तो ये कहाँ पर मिलेगा आपको? बृहदारण्यक उपनिषद में। वाचम धेनुमुपासीत।
वाणी को धेनु के रूप में बताया गया है। पंद्रहवा प्रश्न है, अधस्तना समीचीनम उत्तरम चिनुता। ये जो अधोलिखित है, इसका सही उत्तर हमको बताना है। सामवेद से संबद्ध उपनिषद कौन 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 सा है? चार है, केनोपनिषद। पहले में आएगा चार, यानी इन दोनों में से कोई सही होगा। कृष्ण यजुर्वेद से संबद्ध इनमें से तैत्तिरीय भी है, कठोपनिषद दोनों है। दोनों में से कोई एक कैसे लगा दे? फिर भी चलो ठीक, आगे के विकल्प को देखते हैं। पर ये कठोपनिषद या तैत्तिरीय उपनिषद? फिर शुक्ल यजुर्वेद से संबद्ध बृहदारण्यक है, ये तो ठीक है, दो। शुक्ल यजुर्वेद से संबद्ध उपनिषद क्या है? दो, या बृहदारण्यक उपनिषद। शुक्ल यजुर्वेद से संबद्ध शतपथ ब्राह्मण का अंतिम छह अध्याय बृहदारण्यक कहलाता है। स एष अच्छा एष आदेशः, एष उपदेशः, एष वेदोपनिषद एवं वर्तितव्यम। ये जो उपदेश, आदेश इत्यादि दिया गया है, यह तैत्तिरीयोपनिषद में है। तैत्तिरीयोपनिषद के पहले जो पहला अनुभव वो है, वल्ली, शिक्षावल्ली, उसमें लगभग दसवां या ग्यारहवां अनुवाक में ये मिलता है। तो ये तैत्तिरीय उपनिषद का मंत्र ही दे दिया। तो यह मंत्र कहाँ मिलता है? तैत्तिरीय उपनिषद में। तो ये तीन हो गया, तो कृष्ण यजुर्वेद का उत्तर अपने आप कठोपनिषद हो जाएगा। चार, एक, दो, तीन। चार, एक, दो, तीन। यही पहला वाला सही है। इसके बाद इसके बाद प्रश्न है, बृहता, बृहती छंद में कितने वर्ण होते हैं? बृहती छंद। ये गायत्री चौबीस, उष्णिक में अट्ठाईस, अनुष्टुप में बत्तीस, ऐसे चार चार आपको बढ़ाते जाना है, क्रम याद रखना है। गायत्री, उष्णिक, अनुष्टुप, बृहति, पंक्ति, त्रिष्टुप, जगती। तो बृहति कब आ रहा है? अनुष्टुप के तुरंत बाद आ रहा है, यानी चार बढ़ा दीजिए अनुष्टुप से, छत्तीस वर्ण इसमें होते हैं। चौवालीस होते हैं त्रिष्टुप में, चालीस होते हैं पंक्ति में। आ, ये जो अड़तीस वर्ण होते हैं, ये चार चार बढ़ाने पे नहीं आता है, ये छत्तीस से दो ज़्यादा है, दो ज़्यादा है तो ये विराट बृहति छंद हो सकता है। विराट बृहति, एक ज़्यादा हो तो भूरिक होता है और दो ज़्यादा हो तो विराट होता है, तो इससे दो ज़्यादा है, इसलिए विराट बृहति छंद भी हो सकता है। इसके बाद सत्रहवां प्रश्न है, चातुर्मास्य यागे वर्तते। चातुर्मास्य याग में से इन सब में से चारों में से क्या है? अग्निहोत्र है, आग्रहण है, सौत्रामणि है, नहीं, साकमेधीय यह चातुर्मास्य यज्ञ में आता है। फिर इसके बाद नारदीय शिक्षा संबद्ध है। नारदीय शिक्षा किससे संबद्ध है? नारद जी बहुत अच्छा गाते थे, वीणा बजाते थे, गान वान से संबद्ध, इसलिए सामवेद से संबद्ध। नारदीय शिक्षा सामवेद से संबद्ध है। ऋग्वेद से पाणिनीय शिक्षा आपको मिल जाएगी। कृष्ण यजुर्वेद से ये कृष्ण यजुर्वेद से और शिक्षा का भी मुझे तुरंत याद नहीं आ रहा। शुक्ल यजुर्वेद से याज्ञवल्क्य शिक्षा मिल जाएगी आपको।
समानाक्षराणि कति भवन्ति? समानाक्षर कितने होते हैं? समानाक्षर होते हैं अष्ट। ऋग्वेद प्रातिशाख्य में आपको प्रारंभिक सूत्र यही मिलेगा, अष्टौ समानाक्षराण्यादितस्ततश्चत्वारि संध्यक्षराणि। तो आदितः अष्टौ समानाक्षराणि, आदि से ले, प्रारंभ से लेके आठ समानाक्षर होते हैं। इसके बाद अंतरिक्ष स्थान देवता कौन सा है इसमें से? तो अश्विनी, ये द्यु स्थानीय है, सोम पृथ्वी स्थानीय है, सूर्य द्युस्थानीय है, वायु, रुद्र, इंद्र और वायु, ये तीन देवता क्या है? ये अंतरिक्ष स्थानीय है। फिर यास्क के निरुक्त के अनुसार किस पद का किसका पद के रूप में स्वीकार नहीं है? नाम, आख्यात, उपसर्ग, निपात, ये चार होते हैं तो प्रत्यय का पद के रूप में स्वीकार नहीं है, प्रत्यय नहीं है। चार पद होते हैं, चत्वारि पद जाता नहीं, नाम, आख्यात, उपसर्ग, निपात। आचिनोत्यर्थान इति आचार्य पदने पद निर्वचने कहा धातु है? आचार पद का ऐसा निर्वचन करने जाएंगे आचिनोत्यर्थान, तो उसमें कौन सी धातु है? चे चयने, इसका सही उत्तर होगा चे चयने है, या फिर उसके बाद ये देखिए दो विकल्प दे दिया, एक चिया एक ये ची, ये दोनों सही होगा। लेकिन चिय धातु है, यहाँ चिय ही होना चाहिए, ची नहीं है मूलतः तो चिय धातु ही है, लेकिन आंग उपसर्ग भी लगा है तो इसलिए आची ये सही होगा। इसका चिय होना चाहिए मूलतः, लेकिन जैसे क्या होता है कि डुक्रिय करने में क्री बचता है यहाँ और डू का लोप हो जाता है, वैसे ही चिय में से यहाँ का लोप हो गया है, पर मूलतः धातु ऐसा है आंग उपसर्ग पूर्वक ची धातु है। कस्य किम मतम, इसमें चारों मत, ये निरुक्त के अनुसार चार मत दे रहे हैं, चारों मत कौन किसका अभिमत है। तो इसके बाद इसके लिए हम ये जानेंगे कि पहला क्या है, अनर्थका ही मंत्रा है, मंत्र अनर्थक होते हैं, ऐसा किसने कहा है? कौत्स ने कहा है ऐसा कि मंत्र सभी अनर्थक होते हैं। एक में तीन आ रहा है यानी ए या सी होगा सही। सर्वाणि नामानि आख्यात जानी, सभी नाम आख्यात से उत्पन्न होते हैं, यह वचन है नैरुक्त समय है। सभी नाम क्या है? आख्यात से उत्पन्न होते हैं, या ऐसा किसने कहा है? तो ऐसा यह नैरुक्त समय है इति नैरुक्त समय निरुक्त में आप वचन पा जाएंगे ऐसा। षड्भाव विकाराः भवन्ति इति गार्ग्यः, षड्भाव विकार होते हैं ऐसा किसने कहा है? वार्ष्यायणि ही। सर्वाणि नामानि आख्यात जानी न इति गार्ग्यः, ऐसा होगा। इसका सही उत्तर होगा ये।
इसके बाद प्रश्न है चौबीस नंबर, लोपागम वर्ण विकारज्ञो ही सम्यक वेदान परिपालयिष्यतीति लोपागम से उदाहरणम् अस्ति। देखिए, लोप आगम वर्ण विकार को जानने वाला ही वेदों का सही परिपालन कर पाएगा। यहाँ पर लोप और आगम दोनों का उदाहरण क्या है? देवा अदुह्र, यही है। अदुह्र में ता का लोप हुआ है और अट का आगम हुआ है। लोप और आगम दोनों है, यही इसका उदाहरण है। महाभाष्य के अनुसार सिद्धांततः व्याकरण शब्द से को अर्थ है? महाभाष्य के अनुसार व्याकरण शब्द का अर्थ क्या है? सूत्र नहीं, सूत्रे व्याकरण षष्ठ्यर्थोनुपन्ना शब्द अर्थ इत्यादि का की विप्रतिपत्तियां बताई हैं, तो लक्ष्य लक्षणे व्याकरणम यही सिद्धांत लक्ष्य है। इसके बाद भूशप अ अंति, शप में से क्या बचता है? शप का अ बचता है। यहाँ पर ऐसा भू प्लस अ प्लस अंति ऐसी स्थिति है। यहाँ पर दो आकार का किस सूत्र से क्या होता है? अतो गुणे एक ऐसा सूत्र है उससे पर रूप होता है, पूर्व रूप नहीं होता है। पर वाला अ बचता है केवल, तो भू अंति हो जाता है, गुण होकर भवंती बनता है। इसके बाद धातोः विधीयमानः तव्यत प्रत्ययः कस्मिन् अर्थे भवति। धातु से जो तव्यत प्रत्यय किया जाता है वह किस अर्थ में है? कर्तरी अर्थ में होता ही नहीं है, भाव अर्थ में, केवल भाव अर्थ में नहीं होता, केवल कर्म अर्थ में नहीं होता, भाव और कर्म दोनों अर्थ में होता है। हाँ, तयोरेव कृत्यक्त खलर्थाः सूत्र से भाव और कर्म अर्थ में ही कृत्य प्रत्यय, त प्रत्यय और खलर्थक प्रत्यय होते हैं। फिर द्वेस्तीयः इत्यनेन का प्रत्ययः भवति, तस्य कश्च अर्थः? द्वि शब्द से तीय प्रत्यय होता है पूर्ण अर्थ में, द्वेस्तीय द्वितीय पूर्ण अर्थ में होता है ना, तो 28 का इसका ए होगा, तीय प्रत्यय होता है पूर्ण अर्थ में। पूर्ण अर्थ क्या होता है? जैसे एक होता है एक दो तीन चार ऐसा गिनते हैं, उसी को आप कहते हैं किसी व्यक्ति का निर्देश करना, यह पहला है, यह दूसरा है, तीसरा है, चौथा है। ये पहला दूसरा तीसरा चौथा जो होता है यह पूर्ण संख्या मानी जाती है। तो पूर्ण प्रत्यय अर्थ में तीय प्रत्यय होता है, द्वितीय यानी दूसरा, ऐसा अर्थ होगा। इसके बाद इसके बाद का प्रश्न है गोपस्य स्त्री गोपी, यहाँ पर किस सूत्र से कौन सा प्रत्यय होता है? तो यहाँ पर सूत्र होगा और ङीप नहीं है, पुंयोगादाख्यायम से ङीस प्रत्यय होगा। पुरुष का योग किया गया है यहाँ, मैं सूत्र उसको समझा चुका हूँ इसलिए विस्तार से बताना नहीं। ऋण्यभ्यो ङीप का दंडिनी हस्तिनी करिणी और फिर कर्त्री हर्त्री दंड ये इत्यादि उदाहरण है। उगितश्च का मिल जाएगा आपका भवती पचंती दिव्यंती पत्युर्नयोग्य संयोगे का पत्नी यजमानस्य पत्नी इत्यादि उदाहरण मिलेगा। इसके बाद तीस नंबर प्रश्न है, वर्गस्य प्रथम वर्णस्य परिवर्तनं केवल असंयुक्त ध्वनिषु एव भवति न तो संयुक्त ध्वनिषु इति अपवाद नियमः केन प्रदत्तः। वर्ग का जो प्रथम वर्ण है उस प्रथम वर्ण का परिवर्तन केवल असंयुक्त ध्वनियों में ही होता है। जब संयोग नहीं होगा तब ही परिवर्तन होगा। संयुक्त ध्वनियों में उसका परिवर्तन नहीं होता, ऐसा अपवाद नियम किसने बताया? तो ग्रिम, जो तीन नियम है, ग्रिम, बर्नर और गैसमैन का, उसमें से ये ग्रिम का नियम है। उसके बाद का प्रश्न है ये ग्रासमैन का नियम है, दो महाप्राण ध्वनियों में से एक महाप्राण का ह्रास हो जाता पहले वाले का, वर्नर का नियम थोड़ा सा ग्रिम नियम का अपडेटेड है और भोला शंकर का कोई मत हमारे पाठ्यक्रम में नहीं है। उत्तपते वितपते इसमें क्रियापद का क्या अर्थ है? उत्तपते वितपते यहाँ पर जो क्रियापद है उसका अर्थ क्या है? तो उद्विभ्याम तपा से तप आत्मनेपद हुआ और उसका दीप्यते ऐसा अर्थ होता है, दीप्यते इत्यर्थः। इसके बाद का अर्थ है, प्रश्न है समुद्रगुप्त से प्रयाग प्रशस्ति का रचयिता कौन है? समुद्रगुप्त की जो प्रयाग प्रशस्ति उसके रचयिता है हरिषेण। तैंतीस नंबर प्रश्न है, ब्रह्मसूत्र में भगवत पाद ने जो व्याख्या लिखी है उसका क्या नाम है? शारीरक मीमांसा भाष्य या शारीरक भाष्य या शांकर भाष्य इत्यादि नाम मिल जाते हैं। श्री भाष्य या रामानुज संग रामानुज का है। जय संहिता ये तो महाभारत का नाम है। द्वादश लक्षणीय मीमांसा सूत्रों का नाम है, बारह अध्याय होने के कारण। तत्वमसि यहाँ पर वाक्य समन्वय में वेदांत के अभिमत जो लक्षणा है, तत्वमसि में कौन सी लक्षणा है? जहद लक्षणा नहीं है, जहद अजहद लक्षणा है। जहद लक्षणा गंगायाम घोषा में है, अजहद जह अजहद लक्षणा है सोणोधावती इत्यादि में, जहद अजहद लक्षणा है तत्वमसि सोयम देवदत्ता इत्यादि में। षड्विध लिंग ही समुपेतम किम भवति? छह प्रकार के लिंगों से संपेत क्या होता है? तो श्रवणम, श्रवणम तो षड्विध लिंग ही। वो छह प्रकार के लिंग कौन कौन से हैं? उप अर्थ वो क्या कहते हैं, उपक्रमोपसंहार अध्यासो पूर्वता फलम अर्थवादोपपत्ति च लिंगम तात्पर्य निर्णय। सांख्य में अंतःकरण कितने प्रकार का होता है? अंतःकरणम त्रिविधम दशधा बाह्यम त्रयस्य विषयाख्यम। अंतःकरण तीन प्रकार का होता है, बाह्यकरण दस प्रकार का होता है। फिर इसके बाद सैंतीस नंबर प्रश्न है, सांख्याभिमत ख्याति, सांख्य के मत में कौन सी ख्याति है? यहाँ पर आप देखेंगे कौन सी ख्याति सांख्य के मत में मानी जाती है, उसका सही उत्तर होगा। पहला जो अनिर्वचनीय ख्याति है वो तो वेदांतियों के अनुसार है, अन्यथा ख्याति है वह नैयायिकों के अनुसार है, विवेक ख्याति या सांख्यों के अनुसार है, तो इसका सही उत्तर यही होगा। और ये जो है असत ख्याति यह शून्यवादियों बौद्धों का मत है। फिर इसके बाद सांख्यानुसारम पुरुष बहुत्व प्रस्थापने कारणम भवति। सांख्य अनुसार पुरुष बहुत है ऐसा प्रस्थापित करने के लिए कौन सा कारण बताया गया है? तो जनन मरण करना नाम प्रतिनियमादयुगपत् प्रवृत्तेश्च पुरुष बहुत्वम सिद्धम त्रैगुण्य विपर्ययाच्चैव।
ये हो जाएगा अठारहवीं कारिका प्रारंभ में ही बताई गई है सांख्य कारिका में। इसका सही उत्तर होगा जनन मरण करना नाम प्रतिनियमात। हर एक व्यक्ति का सब जनन भी अलग होता है, मरण भी अलग होता है, हर एक व्यक्ति के जो हाथ पैर इत्यादि हैं वो सभी अलग होते हैं। इसलिए क्या है, जो अंतःकरण है या बाह्यकरण इत्यादि सभी अलग अलग हैं, इसलिए पुरुष बहुत सारे हैं। अंग अंगानाम क्रमबोधको विधि वर्तते। अंगों के क्रम का बोधक विधि कौन सी, पहले क्या करना चाहिए उसके बाद क्या करना चाहिए इत्यादि क्रमों का बोधन कौन सी विधि कराती है, विनियोग विधि। इसके बाद का प्रश्न है, अधो निर्दिष्टेषु कुत्र गुणवादो दृश्यते। विरोध में गुरुवाद, विरोधे गुणवाद स्यात्, अनुवादो धारिते। अनुवाद होता है, अवधारण जहाँ होती है, और भूतार्थवाद जहाँ पर उसका हन हो जाता है तो तो गुणवाद अगर विरोध हो वहाँ पर ही होता है। इसका सही उत्तर है आदित्यो यूपा, इसमें गुणवाद है। आदित्य यूप नहीं हो सकता है। आदित्य यानी सूर्य, सूर्य लकड़ी बन सकता है नहीं, इन दोनों में विरोध है, विरोध होने पर ही गुणवाद दिखाई पड़ता है। और अनुवाद जो अवधारित विषय है उसमें अनुवाद होता है। जैसे अग्नि है वह बर्फ का, बर्फ की दवाई है, आपको ठंडी लग रही हो या ठंडक हो उसकी दवाई कौन है, अग्नि। अग्नि हिमस्य भेषजम, ये तो अवधारित मत है आपका, उसमें अनुवाद कहा जाता है। और ये भूतार्थवाद का उदाहरण है, इंद्रो वृत्राय वज्रम उदयच्छत, तीन अर्थवाद हैं। रामायणमाश्रित्य यस्य कथा अस्ति, रामायण के आश्रय लेकर कौन सी कथा ली गई है? रामायण पर आश्रित किसकी कथा है? कुंदमाला, दिंगनाग विरचित जो कुंदमाला है उसकी कथा रामायण पर आश्रित है। रत्नावली की कवि कल्प उदयन कथा पर आश्रित है। पंचरात्रम महाभारत पर आधारित है। मालविकाग्निमित्रम कवि कल्पित है। मालविकाग्निमित्रम इतिहास प्रसिद्ध है, क्षमा करें, वो मालती माधव में है, कवि कल्पित है। यम ग्रंथम अधिकृत्य शंकराचार्येण भाष्यम न रचितम, जिस ग्रंथ का आधार लेकर शंकराचार्य ने भाष्य नहीं लिखा वह कौन सा? ब्रह्मसूत्र पर लिखा है शारीरक भाष्य, ईशावास्य उपनिषद पर भी लिखा है, श्रीमद् भगवद गीता पर भी लिखा, श्रीमद् भागवत महापुराण पर उन्होंने भाष्य नहीं लिखा है। राम, ये क्या है? तैंतालीस नंबर प्रश्न, जटायु रावण युद्धम रामायण से कस्मिन् कांडे है अस्ति। जटायु और रावण का युद्ध रामायण के किस कांड में मिलता है? अरण्य कांड में। जो सीता का हरण भी अरण्य कांड में ही होता है, तभी जटायु रावण का युद्ध होता है। अरण्य कांड में जब भरत चरण पादुका लेके चले जाते हैं, वहां से लेकर के सुग्रीव से मिलन तक की घटनाएं हैं। सुग्रीव से मिलन की घटना किष्किंधा कांड में आ जाती है। और फिर सीता की खोज के लिए जब हनुमान जी छलांग लगाते हैं, वहां से घटना प्रारंभ होती है सुंदरकांड की। और युद्ध के प्राय मतलब समुद्र में सेतु बन जाने तक की घटना सुंदरकांड में है। बालकांड में जन्म के पहले की तथा जन्म के बाद सीता के विवाह तक की घटना बालकांड में। रामायणे हनुमतः अंगुलीयक प्रदान वृत्तांत कस्मिन् कांडे वर्तते। हनुमान जी को अंगुली देते हैं, अंगुलीयक कौन देता है? अगर यहाँ दो बार होता है, हनुमान जी राम को देते हैं, राम जी हनुमान को देते हैं, हनुमान जी सीता को देते हैं। हनुमान का अंगुली प्रदान वृत्त ऐसा वृत्तांत ऐसा कहा गया। अब हनुमान को दिया गया है, हनुमान जी ने दिया, ऐसा स्पष्ट अर्थ नहीं निकलता है। तो इसका उत्तर दोनों हो सकता है कि हनुमान जी को राम ने दिया किष्किंधा कांड में, हनुमान जी ने दिया सीता को वह सुंदरकांड में। पर इसका हनुमान जी ने दिया था वही है, हनुमान जी ने प्रदान किया वो सुंदरकांड, वही उसका सही उत्तर होगा। इसके बाद पुराण पंचलक्षणे नास्ति। पुराण के पाँचों लक्षणों में नहीं है, सर्ग है, प्रतिसर्ग है, वंश है, मनवंतर है, वंशानुचरित है, लेकिन उत्सर्ग नहीं है। कस्मिन् पुराणे विविध शास्त्र संबंधिनो विषयाः वर्तन्ते। किस शास्त्र में विविध शास्त्रीय विषय हैं? कौन सा शास्त्र ऐसा है जिसमें विविध शास्त्र संबंधी विषय हैं? अग्नि पुराण है वह। सभी अग्नेय ही पुराणे इसमिन सर्वा विद्या प्रकृति। अग्नि पुराण में सभी विद्याएँ प्राप्त हो जाती हैं। बालीवध का वर्णन रामायण के किस कांड में है? तो बालीवध का वर्णन रामायण के किष्किंधा कांड में ही है। किष्किंधा में ही बाली को मारते हैं। अमात्यानां शौचाशौच ज्ञानार्थम कौटिल्येषु उपधासु या न निर्दिष्टा, वो कौन सी उपधा है? कौटिल्य कौटिल्य ने उनके विनयाधिकरण में प्रारंभ में ही अमात्य कैसे हैं उनकी परीक्षा के लिए शौच अशौच इत्यादि का ज्ञान के लिए एक नियम निकाला है कि ये अमात्य कैसा, उसकी परीक्षा की जाती है। उसको उसके पास स्त्रियों को भेजा जाए, अगर वो मोहित हो जा रहा है, मतलब अपने काम से च्युत हो रहा है, तो फिर उसको अमात्य के रूप में नियुक्त नहीं किया जाता है। उसको धन लोभ दिया जाए, घूसखोरी कराई जाए उसे, ऐसा भी नहीं होता है। मोक्षोपधा, हाँ, यह जो इसका है मोक्षोपधा, यह नहीं है। मोक्ष के लिए उसको लोभ दिया जाता है, ऐसा कोई अमात्य नहीं होता है। तो ये इसका सही उत्तर होगा मोक्षोपधा। इसके बाद उनचास नंबर प्रश्न है, मंत्री परिषदम द्वादशामात्यान कुर्वीत, ये किसकी मान्यता है कि अपने मंत्री परिषद में बारह अमात्यों को रखना चाहिए, बारह मंत्री होने चाहिए आपके मंत्री परिषद में, ऐसा मत किसका है? यह मनु का मत है। सभी का कौटिल्य अर्थशास्त्र में सभी का मत संग्रहण है। बृहस्पति ने क्या कहा, शुक्र ने क्या कहा, कौटिल्य ने क्या कहा। देवों का दिन कब होता है? देवों का दिन होता है कृष्ण पक्ष या शुक्ल पक्ष या उत्तरायण या दक्षिणायन। तो इसका सही उत्तर है देवों का दिन होता है उत्तरायण। कृष्ण पक्ष जो होता है वह पितरों का दिन होता है, शुक्ल पक्ष पितरों की रात्रि हो, रात्रि होती है, पितरों का, पितृलोक का, और दक्षिणायन देवताओं की रात्रि होती है। अंगुली मूले किम तीर्थम भवति? अंगुली के मूल में कौन सा तीर्थ होता है? इसका सही उत्तर है काय तीर्थ या प्रजापति तीर्थ।
इसके बाद मनुना राजा स्वराष्ट्रे कीदृशोभिप्रेतः, अभिप्रेतः होना चाहिए, यहाँ अभिप्रेतः कह दिया। मनु के अनुसार राजा अपने राज्य में कैसा होना चाहिए? इसका सही उत्तर हो न्याय वृत्ता, न्याय पे ही हमेशा टिका रहने वाला होना चाहिए। श्रुतार्थस्योत्तरम कुत्र लेख्यम, जो सुन लिया उसका उत्तर कहाँ लिखा जाए? राजा के पास या पूर्व पूर्वा पूर्व जो आवेदक है उसके पास, या सभासद के पास, या ब्राह्मण के पास। जो सुना हुआ है उसका उत्तर किसके पास लिखना चाहिए? इसका सही उत्तर है पूर्वावेदक सन्निधि, जो पूर्व आवेदक है उसके पास। अभियोगस्यापह्नवे कियद्धनम धनम राज्ञ दद्यात्। अगर अभियोग जो लगाया है, मतलब किसी ने झूठा अभियोग लगा दिया है, उस अभियोग का निषेध हो जाता है, वो अभियोग गलत साबित हो जाता है, तो राजा को कितना धन देना पड़ता है दंड के रूप में? मतलब राजा धन नहीं देता है, जो अभियोग लगाया वो दंड देगा, लेकिन किसको देगा? राजा को। राजा को कितना दंड देना पड़ता है? द्विगुणम, दुगुना धन देना चाहिए कि अभियोग समम। अच्छा, जितना अभियोग में लगा था उतना ही दंड देना पड़ता है। फिर इसके बाद तवाभिधानाद् व्यथते नताननः सदुत्साहान मंत्र पदादिवोरगः, यह वाक्य किसका है? यह वाक्य इसका क्या कहते हैं? सुयोधन। अच्छा, यहाँ पर जो क्या है, नताननः कौन है? तवाभिधानाद् व्यथते नतानना, आपका नाम सुनने से वह जो नतानन है वह व्यथित हो जाता है। वो नतानन कौन है? दुर्योधन। ऐसा बनेचर कह रहा है कि वो जो नतानन दुर्यो, दुर्योधन या सुयोधन यहाँ नाम किया गया है, वह सुयोधन जो दुर्योधन है वह आपके नाम से ही व्यथित हो जाता है, आपका नाम सुनते ही, ऐसा बात किया गया। रुग्ण प्रभाकर वर्धन उपचार हेतु कुत्र गतः, यह हर्षचरित के पांचवें उच्छ्वास का कथन है। प्रभाकर वर्धन मर जाते हैं, बीमार रहते हैं, वो उपचार के लिए कहाँ गए? जो प्रभाकर वर्धन रुग्ण थे वो उपचार के लिए कहाँ गए? धवल गृह गए थे। इसके बाद प्रश्न है, रत्नावली नाटिका के प्रथम अंक का नाम क्या है? मदन महोत्सव। रत्नावली नाटिका का पहला अंक है मदन महोत्सव और दूसरा है कदली गृह। संकेत और इंद्रजालिक में मैं कंफ्यूज हूँ, तीसरा और चौथा कौन सा, चाहे प्रायः ये इंद्रजालिक या संकेत याद नहीं है भाई आ रहा। फिर इसके बाद अधोंकितानाम युग्मानाम समीचीनाम तालिकाम चुनत, इसका सही तालिका बनानी है। प्रसिद्धमूर्ध्वज्वलनम हविर्भुजः, यह वाक्य कहाँ मिलता है? तो यह वाक्य मिलता है शिशुपाल वध में। गतम तिरश्चीन मनुरुसारथे प्रसिद्धमूर्धज्वलनम हविर्भुजः, ऐसा है शिशुपाल वध का वाक्य है। अनंगो यमनंगत्वम अद्य निंदिष्यति ध्रुवम। वैसे तीन पहले में आ गया तो पहले में तीन केवल यही एक जगह आ रहा है, यही उत्तर सही होगा। फिर भी आगे के उत्तरों को हम देख लेते हैं। ये जो बा है, ये अनंगो यमनंगत्वम, ये रत्नावली का वाक्य है। अहो दुरंता बलवद विरोधिता, यह किरातार्जुनीयम का वाक्य है। और किमिव ही मधुराणाम मंडनम न कृतीनाम अभिज्ञान शाकुंतलम में शिशुकाल, वो शकुंतला के बारे में कहा गया है। इसके बाद उनसठ नंबर प्रश्न है, अल्पमात्रम समुद्दिष्टम बहुधा यद विसर्पति। अल्पमात्रम समुद्दिष्टम बहुधा यद विसर्पति, वो क्या है? वो बीज है। दस रूपक के अंतर्गत। दस रूपक में सभी बीज, बिंदु, पताका इत्यादियों का जो लक्षण दिया गया, उसमें बीज का लक्षण यही है, जो अल्पमात्र होता है। लेकिन क्या बिया छोटा ही होता है, बीज छोटा ही होता है, लेकिन जब वो उस, उसको ज़मीन में डाल दिया जाता है तो बढ़ जाता है। तो इसे नाटक की कथा वस्तु का बीज भी बहुत छोटा ही होता है, लेकिन वो बहुत फैल जाता है अंत में। फिर आशाबंधक कुसुम सदृशम प्रायसो ह्यंगनानाम सद्यः पाति प्रणय हृदय विप्रयोगो रुणद्धि, विप्रयोगे रुणद्धि। यहाँ पर कौन सा अलंकार है? बहुत अच्छा आ, क्या है कि प्रायशः शब्द का प्रयोग किया गया है और यह जो है एक प्रकार की सुभाषित है। यहाँ पर अर्थांतरन्यास अलंकार है। कालिदास को बहुत प्रिय भी अलंकार है, बहुत ज़्यादा प्रयोग किया इन्होंने। मेघदूत का श्लोक है कि आशा का बंध होता है कि चलो ठीक है, मेरा प्रियतम आ जाएगा, ऐसी जो आशा है वह आशा का बंध क्या होता है? प्रणय हृदयों को की रक्षण करता है। फलार्थ भी प्रारब्धस्य कार्यावस्था कति भवन्ति। जो प्रारंभ किया है फलार्थियों ने, उसकी कार्यावस्थाएं कितनी होती हैं? यह इसका सही उत्तर है पांच। पांच अवस्था अवस्था पंचक होते हैं। आरंभ, यत्न, प्राप्त्याशा, नियताप्ति, फलागम, ये पांच अवस्थाएं हैं। फिर इसके बाद न खलु नहीं खलु सर्व सर्वम जानाति, सभी व्यक्ति सब कुछ नहीं जानते हैं, ऐसा कहाँ मिलता है? यह वाक्य मिलता है मुद्रा राक्षस में। मुद्रा राक्षस जो विशाखदत्त की रचना है उसमें यह वाक्य मिलता है। वासवदत्ता ने कुसुमायुध की पूजा कहाँ पर की? वासवदत्ता जो थी वो कुसुमायुध किसका नाम है? कामदेव का, भगवान कामदेव का नाम है। वह कहाँ पे किया था? स्वप्न, ये स्वप्न वासवदत्तम में नहीं है, यह रत्नावली की कथा है। इसके अनुसार वासवदत्ता ने कुसुमायुध की पूजा की थी रक्ताशोक पादप तले। अशोक पादप जो लाल अशोक पादप था, अशोक वृक्ष था, उसके नीचे इन्होंने कुसुमायुध की पूजा की थी, यानी कामदेव की पूजा की थी। भारवी का वचन कैसा होता है? कदली फल की तरह, केले के फल की तरह, कि ये अंगूर की तरह, कि नार, अनार की तरह, कि नारियल की तरह? सही उत्तर है नारिकेल फल सम्मितम वचो भारवे, ऐसा कहा गया है।
भारवी का वचन नारिकेल फल की तरह होता है। नारिकेल फल की तरह यानी ऊपर से कठोर होता है नारियल, लेकिन फोड़ो तो अंदर बहुत कोमल निकलता है। तो ऐसे भारवी के वाक्यों के अर्थ तुरंत सीधे नहीं निकल जाते, नारियल की तरह कठोर होते हैं, लेकिन जब आप अंदर पहुंच पाएंगे तो बहुत मधुर लगते हैं उनके अर्थ। कारणान्यथ कार्याणि सहकारिणी यानि च तानि चेन नाट्य काव्य हो, ऐसा मिलता है। यह कहाँ पर मिलता है? ये किसके विषय के निरूपण में मिलता है? तो इसका रसों के स्वरूप, कार्य क्या है, कारण क्या है, सहकारी क्या है, सहकारी कारण इत्यादि जो बताए गए रस के अनुसार, वही विभावा अनुभावश्च कथ्यन्ते व्यभिचारिणः, स्थायी भाव रसस्मृता इत्यादि कहा गया है काव्य प्रकाश में। फिर उसके बाद अश्वघोष किस धर्म के प्रचार के लिए काव्यों को लिखा है? तो अश्वघोष की कृति ही आपको प्रसिद्ध है बुद्ध चरित पता है, तो बुद्ध के चरित्र के बताया है, तो बौद्ध धर्म का उन्होंने प्रचार के लिए काव्य लिखा, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। इसके बाद सड़सठ नंबर प्रश्न है, विश्वनाथ के अनुसार शाब्दिक व्यंजना कितने प्रकार की होती है? विश्वनाथ के अनुसार शाब्दिक व्यंजना कितने प्रकार की होगी? तो इसका सही उत्तर होगा दो प्रकार की शाब्दिक व्यंजना। कितने प्रकार की? दो प्रकार की। वत्से सुशिष्य परिदत्ता विद्येव अशोचनीया संवृत्ता। ये क्या है? अभिज्ञान शाकुंतलम में किसने कहा है कि हे वत्से, कि हे वत्से, शकुंतला के प्रति यह वचन है, जैसे किसी अच्छे शिष्य को दिया जाए विद्या तो कैसी हो जाती है, बहुत उपयोगी हो जाती है। वैसे उसी तरह विद्या की तरह ही तुम भी हो गई हो। सुशिष्य परिदत्त विद्या की तरह तुम हो गई हो। यह वचन किसका है? कण्व का है। शकुंतला को वत्स कह के कौन बोल सकता है? वही कण्व ही। रसो मुख्यतया अनुकार्ये रामादावेव भवति इति कस्य मतम्। रस जो है मुख्य रूप में जो रस का अनुकार्य है, जो अनुकरण कर रहा है, उस राम इत्यादि में ही रस होता है, ऐसा किसका मत है? सहृदयों के मन में नहीं होता है, मतलब जो नाटक देख रहे हैं उनके मन में नहीं होता, जो अभिनय कर रहा है उनके अंदर रस होता है, ऐसा किसका मत है? यह मत है इनका भट्ट लोल्लट का। प्रमाकरणम प्रमाणम, इसकी यह मत किसका है? प्रमाकरणम प्रमाणम यह मत किसका लक्षण, यह लक्षण किसका है? प्रमा का नहीं, प्रमा का जो साधन होता है वो प्रमाण होता है, ऐसा कहा गया है। प्रमाण का लक्षण दिया गया है। प्रत्यक्ष का प्रमा का लक्षण है यथार्थ ज्ञानम प्रमा, प्रत्यक्ष का लक्षण है इंद्रियार्थ सन्निकर्ष जन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम, यथा प्रत्यक्ष ज्ञान करणकम ज्ञानम प्रत्यक्षम, ऐसा भी होता है। प्रत्यक्ष ज्ञान करणम प्रत्यक्षम ऐसा है। फिर इसके बाद लक्षण से लक्षणम क्या है? साधारण धर्मो लक्षणम। गौरस्व पुरुषो हस्तीति कस्मात् हेतुर्न वाक्यम। गौ अश्वः पुरुषः हेत हस्ती, ये सब वाक्य क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि परस्पर एक दूसरे पदों में आकांक्षा नहीं है, परस्पर आकांक्षा विरहात।
इसके बाद बहत्तर नंबर प्रश्न है, पर्वतो वह्निमान प्रमेयत्वात् इत्यत्र दोषे वर्तते। कौन सा दोष है? पर्वतो वह्निमान प्रमेयत्वात्। साध्याभाववद वृत्ति हेतु। ये जो पहला है, इसका यही सही उत्तर है। साध्य जो वह्नि है, उसके अभाव जल में भी हेतु प्रमेयत्व रूप रहता है। प्रमेयत्व रूपी हेतु जो है, वह साध्य के अभाव, वह्नि के अभाव के रूप में भी रहता है, इसलिए इसका सही उत्तर यही होगा। इसके बाद का प्रश्न है, तर्क संग्रह के अनुसार परिमाण कितने प्रकार का होता है? तो मानव व्यवहार साधारणम कारणम परिमाणम तच्चतुर्विधम अणु महत दीर्घम ह्रस्वम चेति। चार प्रकार का होता है, अणु महत दीर्घ और ह्रस्व। चार प्रकार का परिमाण होता है। पट के प्रति तुरी और वेम इत्यादि किसने कौन से कारण होते हैं? तुरी वेमादिकम पटस्य निमित्त कारण। कपड़ा बनाने की जो मशीन है वो कपड़े के लिए कौन से कारण है? निमित्त कारण है। समवायी कारण होते हैं तंतु, असमवायी कारण होते हैं तंतुओं का संयोग। स्वरूप कारण होता ही नहीं, तीन ही कारण, समवायी, असमवायी और निमित्त। पृथ्वी इतरेभ्यो भिद्यते गंधवत्वात्। यहाँ पर साध्य क्या है? पृथ्वी अन्य पदार्थों, अन्य द्रव्यों से भिन्न है। क्यों? क्योंकि उसमें गंध है। तो हमको सिद्ध क्या करना है? गंध, क्योंकि उसमें गंध है, इस हेतु से हमको सिद्ध करना है कि वो सबसे स्पेशल है, सबसे भिन्न है। तो इतर भेद हमारा सिद्ध है, साध्य है। इतर भेद साध्य। इसके साथ ही यह पाठ समाप्त होता है। इसके बाद हम अगले प्रश्न पत्र को लेकर शीघ्र ही आप सब तक उपस्थित होंगे। तो पूरा पाठ देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।